तो इस वीडियो पे अगर आपने क्लिक किया है, मतलब इन्वेस्ट करना स्टार्ट करना चाहते हैं, पर इतने सारे ऐप को देख के आप कंफ्यूज हो चुके हैं कि कौन सा ऐप आपके लिए बेस्ट है अपने ट्रेडिंग के लिए, तो मैं आपको बता दूं भले ही कितने ही ऐप हो, पर इन दो ऐप्स की बात आपको हर जगह मिल जाएगी, groww और angelone। तो अगर आप एक नए इन्वेस्टर हैं तो ये दो ऐप आपके लिए बहुत ही सही है, पर इन दोनों में से भी कौन सा सही है वो देखना पड़ेगा। तो दोनों को हम कंपेयर करने वाले हैं एकदम डिटेल में। तो सबसे पहले बात करते हैं इनके डाउनलोड्स की। तो दोनों की 1 करोड़ प्लस डाउनलोड्स है। और बात करें दोनों के एक्टिव यूजर्स की, तो groww के जो एक्टिव यूजर्स है वो है fifty four lakh thirty six thousand nine hundred thirty eight और वहीं angelone के है forty three lakh nineteen thousand six hundred eighty four. और बात करें इसकी पुरानी सर्विस की, तो groww app आया 2016 में और angelone है 1996 से। और अब बात करते हैं कि ये दोनों किस टाइप के broker हैं। तो groww app है डिस्काउंट broker और angelone है फुल सर्विस। ये दोनों होते क्या है? तो डिस्काउंट broker में ये होता है कि सब चीज़ आपको खुद को देखना पड़ता है, क्या लेना है क्या नहीं, किस पे ट्रेड करना है किस पे नहीं करना, कहाँ इन्वेस्ट करना है वो खुद से देखना होता है। और वहीं बात करें फुल सर्विस का, तो फुल सर्विस में बात ये है कि आपको खुद एडवाइस करते हैं कि इस टाइम आपको ये शेयर लेना चाहिए, इसको सेल करना चाहिए, इसको परचेज करना चाहिए और यहाँ इन्वेस्ट करना चाहिए। तो अब आप सोच रहे होंगे कि angelone इतना बता रहा है तो फिर angelone ही सही है, पर मैं आपको पहले ही क्लियर कर दूं कि जहाँ ये आपको इतनी सर्विस दे रहे हैं उस चीज़ का ये चार्ज भी करते हैं। और अब बात करते हैं कि अकाउंट ओपनिंग चार्ज कितना है। अकाउंट ओपनिंग चार्ज तो groww का भी फ्री में हो रहा है और angelone में भी आप फ्री में अकाउंट खोल सकते हैं। तो अब बात करते हैं इनके मेंटेनेंस चार्ज की। तो groww app तो ज़ीरो लेता है, पर angelone जो है वो भी ज़ीरो लेता है, पर सिर्फ एक साल के लिए, मतलब एक साल तक आपको कुछ नहीं देना। पर दूसरे ईयर में आपने कोई शेयर को होल्ड कर रखा है जो कि पचास हज़ार रुपये के अंदर अंदर का है, उस पर आपको कोई चार्ज नहीं देना। पर अगर वही शेयर पचास हज़ार से दो लाख के बीच में का है या फिर उससे ऊपर का है तो उस पर आपको सौ रुपये plus ten percent G S T देना होगा। और वहीं groww app पे ज़ीरो है। और अब बात करें कि broker चार्ज की, तो अगर आप groww app में डिलीवरी ट्रेड करते हैं तो आपको zero point zero five to twenty charge लगेंगे। और वहीं आप इसमें फ्यूचर और ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं तो उसमें आपको 20 चार्ज लगेगा। angelone में डिलीवरी ट्रेड बिल्कुल फ्री है, पर आप इक्विटी इंट्राडे करते हैं तो आपको 0.25 टू 20 रुपए का चार्ज लगने वाला है। और फ्यूचर एंड ऑप्शन करते हैं तो वही सेम चार्ज इसमें भी है, मतलब जितना इंट्राडे का है उतना ही फ्यूचर एंड ऑप्शन का भी है, 0.25 टू 20। और अब बात करते हैं कि डीपी चार्ज की। अब आप सोच रहे होंगे कि डीपी क्या होता है, तो इसका मीनिंग है डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट। तो डीपी चार्ज जो groww app का है वो है तेरह रुपए प्लस जीएसटी और वहीं angelone का है बीस रुपए। और अब सबसे मेन चीज पे आते हैं जो कि है ऑटो स्क्वायर ऑफ। अब ये क्या होता है, तो मैं आपको समझा दूं कि अगर आप किसी भी शेयर को परचेज करते हैं और किसी रीजन की वजह से आप उसको सेल करना भूल जाते हैं तो आपका broker उस शेयर को अपने आप सेल कर देता है, मतलब ऑटोमेटिकली वो सेल हो जाता है। पर ये काम ये लोग फ्री में नहीं करते, के भी चार्ज लगते हैं। तो groww app चार्ज करता है फिफ्टी रुपए प्लस एटीन परसेंट जीएसटी और वहीं angelone करता है ट्वेंटी रुपए। तो अगर आपको ये नंबर समझ में नहीं आ रहे हैं कि किस पे क्या चार्ज है, तो सिंपल मैं आपको एक बात बता देता हूँ कि अगर आप कम पैसे में ट्रेड करने वाले हो, मतलब आप ट्रेडिंग में कम पैसा लगाने वाले हो, तो आपके लिए groww app बेस्ट है। और अगर आप बहुत रुपए लेकर बैठे हैं जिससे आप ट्रेड करना चाहते हैं, इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो आपके लिए angelone सही है। तो चलो ये तो हो गया कंपैरिजन। अब मैं आपको बताता हूँ अगर आप बिगिनर है इन्वेस्टर के लाइन में तो आपके लिए सबसे बेस्ट है groww app, क्योंकि उसका ईजी इंटरफेस है, बहुत ही ईजी है उसको यूज़ करना भी और उसमें आप इजीली इन्वेस्ट भी कर सकते हैं। मैं खुद groww app यूज़ करता हूँ, पर हाँ मैं आपको ये नहीं बोल रहा हूँ कि groww ही ऐप यूज़ करो, मैंने आपको दोनों का कंपैरिजन बता दिया, आपको जो बेस्ट लगे उसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। और लास्ट में मैं आपको एक बात बोलना चाहता हूँ कि आपका पैसा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो उसको देख के इन्वेस्ट करना, क्योंकि बहुत से ऐसे लोग होते हैं तो आते तो कमाने हैं पर वो अपना सारा पैसा गंवा देते हैं। और हाँ, वीडियो से अगर कुछ हेल्प मिली हो तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, अगर आप groww ऐप को चलाना चाहते हैं, मतलब उसको चूज़ किया आपने कि groww ऐप बेस्ट है, तो आप ये वीडियो चेकआउट कर सकते हैं। आप एक ही वीडियो में पूरा groww ऐप चलाना सीख जाएंगे।